नमस्कार दोस्तों मैं अंकित बादलेवी स्वागत करता हूँ आप सब का आपके अपने चैनल में आज के इस दौर में टीवी और बॉलिवोड फिल्मों में ज्यादा फर्क नहीं रह गया है बीते कुछ सालों में टीवी की दुनिया में काफी बदलाओ देखे गए हैं और इसी वज़ाए से बॉलिवोड के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में अपने अविनायगा लोहा मनवाने वाले कलाकारों ने भी छोटे परदे पर अपना दमखम दिखाया और कई टीवी स्टार्स को भी बॉलिवोड में अपना हुनर दिखाने का मौका मिला और तो और फिल्मों की कहानियों पर टीवी सीरियल्स भी बना दिये गए और आज के हमारे इस वीडियो में हमोनी फिल्मों की बात करेंगे जिनकी कहानियों से प्रेरित होकर या यूं कहें कि फिल्म की उसी कहानी को एक धरावाहिक का रूप दिया गया तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे आने वाले वीडियो का नोटिकेशन आपको मिलता रहे हमारे इस लिष्ट में पहले नम्मर पर जिस सीरियल का नाम आता है वह है बढ़ो बहू हो सकता है आप लोगों में से कई लोग सीरियल ना देखते हों लेकिन अगर यह वीडियो आप देख रहे हैं तो जाहर है आपको कम से कम फिल्मों का शौक तो होगा है और अगर आप मूवीज देखने का शौक रखते हैं तो आपने आयश्मान खुराना और भूमी पेटने करकी फिल्म दम लगा के हैशा तो देखी ही होगी जिसमें आयश्मान खुराना अपनी बीवी को उसके मोटापे की वज़े से पसंद नहीं करते हैं सेम इसी कहानी पर सीरियल बनाया गया है बढ़ो वहू जिसमें एक मोटी सी लड़की हर वक्त अपने पती का दिल जीतने की कोशिश करती रहती है सीरियल में मुख्य किरदारों में हमें प्रिंस नरूला, रिताशा राठोर और पंकज धीर नजर आये थे इस लिश्ट में दूसरे नमर पर नाम आता है नामकरन टीवी सीरियल का अजय देवगन, पूजा भट और नागार जुन की फिल्म जख्म को कौन भूर सकता है जो सायद अपनी स्टोरी की वजए से ना सही पर गली में आज चान निकला इस गाने की वजए से तो याद आ ही जाती है महिश भट की फिल्म जख्म एक अवार्ड विनिंग फिल्म थी और कहा जाता है कि यह फिल्म महिश भट की जिंदगी से भी प्रेरित थी और सायद इसी वजए से महिश भट ने खुद एक बार फिर इस कहाने को परदे पर दिखाया सीरियल के रूप में फिल्म जख्म और सीरियल नामकरण दोनों का निर्देशन महिश भट ने किया था और फिल्म की तरह सीरियल को भी दर्शकों ने खुब पसंद किया और इस लिष्ट में तीसरे नमबर पर नाम आता है सीरियल पेशवा बाजिराओ का पेशवा बाजिराओ सीरियल की कहानी रडवीर सिंग, प्रियंका चोपला और दीपका पातकॉन श्टारर फिल्म बाजिराओ मस्तानी की कहानी पर बनाई गई थी अब क्योंकि यह सीरियल एक एतिहासे के स्टोरी पर बनाया गया था इसलिए इसे भी खुब टी आरपी मिली और आगे बढ़ते हुए हमारी इस लिष्ट में चोथे नमर पर नाम आता है नागिन थ्री का नागिन 3 सीरियल TRP की लिस्ट में हमेशा टॉप पर रहा नागिन 3 धारावाहिक में एक्ट्रेस करिश्मा तन्ना अपने साथ हुए दुरुवेवार का बदला लेती हैं और इसके लिए वह अलग-अलग रूप भी धारन करती हैं सीरियल की कहानी में हलका सा फेर बदल किया गया है लेकिन आपको यह सीरियल देखकर फिल्म जानी दुश्मन या फिर कहें कि पुरानी वाली फिल्म नागिन की याद आना स्वाभाविक है और इस लिस्ट में पाँचवे नमबर पर नाम आता है जहासी की रानी का जहासी की रानी लेक्षवी भाई के जीवन की कहानी पर आधारित पहले भी सीरियल बनाया जा चुका है लेकिन जब कंगना रनौत की फिल्म मनी करण का आई तो उसके बाद एक बार फिर टीवी पर जहासी की रानी नाम से एक सीरियल लॉंच किया गया अब चूंकि लोगप् तब तक के लिए नमस्कार जैहन